नमस्कार दोस्तों, मैं बाबूराम पटेल आप सबका एक बार फिर से अपने YouTube channel biology zone में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम टॉपिक लेकर के जो आए हैं वह है pteridophyta. तो आज हम बात करने वाले हैं pteridophyta के बारे में। चलिए एक बार बात कर लिया जाए आखिर टीजीटी और pgt biology, टीजीटी और पीजीटी की बायोलॉजी का जो pteridophyta का सिलेबस है दोनों में क्या डिफरेंट है। तो दोस्तों हम आपको बता दें केवल एक डिफरेंट है कि जो टीजीटी का सिलेबस है pteridophyta का उसमें साइलोटम नहीं है, साइलोटम शामिल नहीं किया गया है, जबकि पीजीटी में ये पांचों जेनेरा हैं, साइलोटम है, लाइकोपोडियम, सिलेजिनेला, इक्विसिटम और मार्सिलिया, ये पांचों जेनेरा हैं। ठीक है, तो बाकी सब पढ़ना ही पढ़ना इसमें। तो जो इस पांचों जेनेरा हैं इसकी क्या क्या पढ़ना है हमको, जैसे डिस्ट्रीब्यूशन हो गया, स्ट्रक्चर हो गया, रिप्रोडक्शन हो गया और लाइफ साइकिल और स्टीलर सिस्टम इन टेरिडोफाइट्स हो गया और हेट्रोस्पोरी हो गया और सीड हैबिट। तो यह हमारा जो pteridophyta का सिलेबस है, तो इनके बारे में पढ़ना है। क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आते हैं, पुटअप कैसे होते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं क्वेश्चन की, कि क्वेश्चन कहाँ से पुटअप होते हैं। हाँ तो दोस्तों यह आ, हम बात कर रहे हैं अभी जो pteridophyta की। तो pteridophyta देखिए, यह जो pteridophyta है यह लगभग इसकी जो उत्पत्ति मानी जाती है लगभग 300 मिलियन वर्ष पूर्व इसकी उत्पत्ति मानी जाती है, अबाउट 300 मिलियन ईयर्स एगो। ठीक है, और यह किस रूप में पाया जाता है? यह यहाँ पृथ्वी पर लिविंग और फॉसिल दोनों रूपों में पाया जाता है, अर्थात जीवित और जीवाश्म दोनों रूप में पाया जाता है pteridophyta. ठीक है, और यह ओरिजिनेट कब हुआ? Silurian period of Paleozoic era. Paleozoic era के सिलूरियन पीरियड में इसकी उत्पत्ति हुई और यह पृथ्वी पर कब प्रभावी हुआ? Dominant on earth in Devonian and Carboniferous period of Paleozoic era. ठीक है, डेवोनियन और कार्बोनिफेरस पीरियड में पैलेोजोइक इरा के, ठीक है, ये पृथ्वी पर यह डोमिनेंट हुआ, प्रभावी हुआ। ठीक है, अब चलिए बात करते हैं pteridophyta है क्या। ठीक है, देख लिया जाए pteridophyta की क्या है। तो जो pteridophyta है दोस्त, हम आपको बता दें कि यह ग्रीक वर्ड है pteridophyta, और किससे बना है? यह जो pteridophyta है यह किससे बना है शब्द? ग्रीक वर्ड टेरांस, टेरॉन शब्द से यह बना है pteridophyta. और टेरान का अर्थ होता है, pterons means feather like structure, feather like structure अर्थात पंखनुमा संरचना। जो आप जानते हैं कि जो पक्षियाँ होते हैं, पक्षियों के जो पंख होते हैं कुछ इस प्रकार के होते हैं। ठीक है, तो इस pteridophyta की जो लीव्स होती है वह लीव्स कुछ इस प्रकार होती है पक्षियों के पंख की तरह, इस कारण से इसे हम pteridophyta कहते हैं। और जो pteridophyta टर्म है दोस्त, यह जो टर्म है यह दिया था हीकेल ने अठारह सौ छियासठ में। ठीक है, 1866 में यह टर्म दिया था हीकेल ने pteridophyta. और pteridophyta की लगभग जो है 400 जेनेरा हैं, लगभग 400 जेनेरा हैं और इनकी दस हज़ार पाँच सौ इनकी स्पीसीज है, अर्थात कह लीजिए कि साढ़े दस हज़ार इसकी स्पीसीज और चार सौ जेनेरा टेरिडोफाइट्स के हैं। और इसके अध्ययन को, pteridophyta के अध्ययन को क्या कहते हैं दोस्तों? टेरिडोलॉजी, अर्थात the study of pteridophyta is called pteridology, pteridology कहते हैं। और टेरिडोलॉजी के पिता किसको कहा जाता है? Father of pteridology, who is the father of pteridology? F O Bower, F O Bower, F O Bower को टेरिडोलॉजी का पिता कहा जाता है। और यहीं पर जो भारतीय टेरिडोलॉजी के जनक कहलाते हैं वो हैं professor S S Bir. Professor S S Bir को भारतीय टेरिडोलॉजी का जनक कहा जाता है, प्रोफेसर एस एस बीर को। तो अब हम बात करते हैं दोस्त इसके कुछ करेक्टर्स की। करेक्टर्स क्या हैं हम आपको बता दें। जैसे आप जानते हैं कि जो, अ, प्लांट्स थे, प्लांट्स को दो भाग में बांटा गया था, क्रिप्टोगैमस और फेनेरोगैमस में। क्रिप्टोगैमस में ऐसे पौधे शामिल थे जिसमें, अ, पुष्प और फल और बीज नहीं बनते थे, तो यह उसी का जो है यह प्रथम स्थली, जैसे आपने पढ़ा था थैलोफाइटा, BRYOPHYTA और PTEridophyta, तो BRYOPHYTA से मोर एडवांस करेक्टर दिखाता है, ठीक है। तो ये मोर एडवांस देन ब्रायोफाइट्स, यह एडवांस करेक्टर दिखाता है किसकी तुलना में? BRYOPHYTA की तुलना में। BRYOPHYTA दलदली पौधा था, उभयचर कहलाता था, ठीक है, लेकिन यह स्थलीय पौधा है, ठीक है। और इसे वैस्कुलर क्रिप्टोगैम्स कहते हैं। वैस्कुलर क्रिप्टोगैम्स का मतलब जिसमें वैस्कुलर बंडल होता है। वैस्कुलर बंडल अर्थात आप जानते हैं कि जो वैस्कुलर बंडल किसे हम कहेंगे, वैस्कुलर बंडल का मतलब है कि जिसमें जाइलम और फ्लोएम और कैम्बियम मौजूद होते हैं, अर्थात जिसके कारण जो है वृद्धि होती है, मोटाई बढ़ती है पौधे की, ठीक है। वैस्कुलर बंडल, तो इसमें, अ, वैस्कुलर बंडल की उत्पत्ति हुई, इस कारण से इसे वैस्कुलर क्रिप्टोगैम्स कहते हैं, ठीक है। और इसे first sporophyte of the plant kingdom कहा जाता है, क्योंकि अभी इसके पहले जो BRYOPHYTA आपने पढ़ा था, BRYOPHYTA जो है गैमेटोफाइट होता है, BRYOPHYTA का मुख्य पौधा गैमेटोफाइटिक होता है, जबकि यह एक ऐसा पहला पौधा है जिसकी जो मुख्य बॉडी है वो कैसी होती है, स्पोरोफाइट होता है, ठीक है। और इसे फर्स्ट सक्सेसफुल लैंड प्लांट भी कहते हैं। यह क्यों कहते हैं? क्योंकि यह पृथ्वी पर पहले स्थलीय पौधे हैं जो सक्सेसफुल रूप में यहाँ सफलतापूर्वक उगे, ठीक है, स्थल पर। इसे रेप्टाइल्स ऑफ प्लांट किंगडम भी कहते हैं, है ना, रेप्टाइल्स ऑफ प्लांट किंगडम भी कहा जाता है। इसे स्नैक ऑफ प्लांट किंगडम, पादप जगत का सर्प भी कहते हैं PTEridophyta को दोस्त, ठीक है। और PTEridophyta की विशेषता भी हमने बताया कि यह जो PTEridophyta होता है, हम आपको बता दें किसमें रूट स्टेम लीफ तो होता है, रूट स्टेम लीफ ये होता है, बट इसमें फ्लावर, फ्रूट और सीड ये तीनों देखने को नहीं मिलते। यह एक ऐसा पौधा है PTEridophyta जिसमें फूल, फल और बीज नहीं मिलते हैं, लेकिन जड़, तना, पत्ती मिलती है इसमें, और जड़, तना, पत्ती। और विदाउट, देखिए without flower, fruit and seed, इसमें फल, फूल और बीज नहीं होते हैं। और अगर दूसरी तरीके से जो क्वेश्चन कहीं आता, आता है दोस्तों, तो हम आपको बता दें एक क्वेश्चन क्या आता है, साइलोटेल्स। साइलोटेल्स को फर्स्ट लैंड वैस्कुलर प्लांट कहते हैं, साइलोटेल्स को फर्स्ट लैंड वैस्कुलर प्लांट कहते हैं। और इसकी मुख्य जो मेन प्लांट बॉडी है वह होती है स्पोरोफाइट, ठीक है। अब कुछ इसके छोटे बड़े पौधों की बात कर लीजिए pteridophyta में आखिर ये, ये जो हमने करेक्टर्स यहाँ दिखाया है दोस्त, इसको आप जरा ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ये। और जो, अ, इसमें से कुछ छोटे बड़े पौधे हैं, कौन सा छोटा पौधा होता है टेरिडोफाइट्स का, कौन सा बड़ा होता है, कौन सा लंबा होता है, इसको आप देखिए। तो स्मॉलेस्ट टेरिडोफाइट कौन होता है? स्मॉलेस्ट टेरिडोफाइट होता है एजोला, एजोला पिन्नाटा आप कह दीजिए, ठीक है। एजोला सबसे छोटा टेरिडोफाइट्स है और सबसे बड़ा pteridophytes, लार्जेस्ट ब्रायो, लार्जेस्ट टेरिडोफाइट्स कौन सा है दोस्त? तो यह है साइथिया, ठीक है। साइथिया जो है लार्जेस्ट टेरिडोफाइट्स है। और वहीं पर सबसे लंबा टेरिडोफाइट्स कौन कहलाता है दोस्त? तो वह है आल्सोफिला। आल्सोफिला जो है सबसे लंबा टेरिडोफाइट्स है, ठीक है, सबसे लंबा टेरिडोफाइट। तो दोस्त अब हम बात करते हैं इसके कुछ कॉमन पॉइंट्स के, ठीक है। कॉमन पॉइंट्स की कि देखिए जरा, इसमें से कुछ देखिए साकी होते हैं, आ, कुछ जो है अर्थात एक वर्षीय, कुछ बहुवर्षीय और कुछ जलीय होते हैं, कुछ चढ़ने वाले पौधे होते हैं। तो हर्बेसियस के अंतर्गत कौन है, साकी पौधे कौन है, जैसे एजोला है और सिलेजिनेला। एजोला और सिलेजिनेला ये दोनों साकी हैं, ठीक है दोस्त, हर्बेसियस हैं, ठीक है। दूसरा जो है पेरिनियल अर्थात बहुवर्षीय, जैसे साइथिया। साइथिया हम अभी आपने को बताया कि सबसे लार्जेस्ट, अ, टेरिडोफाइट्स है साइथिया, इसे ट्री फर्न भी कहा जाता है, क्योंकि भाई देखिए सबसे बड़ा है तो बड़ा है तो भाई ट्री पेड़ के रूप में आएगा, पेड़ के रूप में आएगा तो इसे हम ट्री फर्न कहते हैं, ठीक है। और दूसरा है साइजिया, फिर आसमुंडा है और एंजियोप्टेरिस। साइजिया, आसमुंडा और एंजियोप्टेरिस ये सभी पेरिनियल हैं, बहुवर्षीय हैं। और यहीं पर जैसे आपने BRYOPHYTA में पढ़ा था, देखिए कंपैरिजन करके आप पढ़ेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है आपके लिए। जैसे ब्रायोफाइट में हमने बताया था कि एक्वेटिक जो प्रजाति होती है, स्पीसीज होती है ब्रायोफाइट की, वो रिक्सिया फ्लूटेंस आपने पढ़ा था। लेकिन यहाँ पर जो हम आपको बता दें कि जो एक्वेटिक हैं ये कितने हैं, देख रहे हैं आप, जैसे मार्सिलिया, एजोला, रेग्निलिडियम, साल्विनिया, आइसोइड्स और पिल्लुलेरिया, ठीक है। तो आप एक्वेटिक अगर कहीं आ गया तो आप ऐसे इसको कैसे आप याद करेंगे दोस्त, हम आपको बता दें, आप केवल मार्सिलिया को ध्यान में रखिए। कौन? मार्सिलिया, ठीक है। तो जो मार्सिलिया है इसी को आप ध्यान में रखिए। तो M for Marsilea, A for देखिए ए स्पेलिंग आई, ए से एजोलिया, आर से, अ, रेग्लिनिडियम, और यहाँ यस है, यस फॉर साल्विनिया, और फिर यहाँ पर आई है, ई को आप आई समझिए, आई क्या है, आइसोइड्स है, और फिर यहाँ पर पी हमने एक उठाकर रखा पिलुलेरिया, ठीक है। तो मार्सिलिया को याद रखेंगे तो पूरी जो एक्वेटिक स्पीसीज है ये आपको याद हो जाएंगे, ठीक है। अब क्लाइंबर में जो केवल लाइगोडियम है, क्लाइंबर में केवल और केवल लाइगोडियम है, ठीक है। तो यह लाइगोडियम की हाँ, तो अब हम बात करते हैं दोस्त, हम आपको बता दें कि जो पांचों जेनेरा हमें पढ़ना है, पांचों जो जेनेरा हमें पढ़ना है tgt biology के सिलेबस में, कौन कौन से हैं? साइलोटम है, लाइकोपोडियम है, सिलेजिनेला है, इक्विसीटम है, मार्सिलिया है। जबकि टीजीटी में ये चार ही हैं, चार हैं। ये साइलोटम टीजीटी में नहीं है, ये टीजीटी के सिलेबस में साइलोटम नहीं है, जबकि पीजीटी में यह शामिल है, ठीक है। तो देखिए जरा साइलोटम क्या है। साइलोटम ये प्रिमिटिव लैंड प्लांट है, पहला जो है स्थलीय पौधा है, प्रिमिटिव लैंड प्लांट कहलाता है। रिजेंबल्स विथ फॉसिल, इस ये जो थोड़ा सा करेक्टर दिखाता है फॉसिल से, अपना जीवाश्म से, ठीक है, अपना करेक्टर शो प्रदर्शित करता है। और इसमें जो एक टर्म है दोस्त, हम आपको बता दें, अगर यह टर्म दिख जाए तो आप इसका जो है आप आंसर हमेशा साइलोटम से रखिएगा। सबटेरेनियन राइजोम, सबटेरेनियन राइजोम अगर कहीं दिख जाए तो इसका कनेक्शन आप साइलोटम से रखिएगा, ठीक है। यह साइलोटम के स्ट्रक्चर में सबटेरेनियन राइजोम उपस्थित होता है। और स्पोरोफाइटिक इसकी जो स्टेज होती है रूटलेस होती है, रूट नहीं होती है। और एरियल जो सूट होती है, सूट आप जानते हैं किसको, तना और पत्ती को हम अगर वायु विभाग को कहें तो हम कहेंगे उसे सूट, तो इसके सूट में जो है लीफ नहीं होती है, ठीक है। अगर आप देखना चाहते हैं साइलोटम का फिगर तो आपको हम दिखाते हैं कि क्या है साइलोटम। तो आप देख रहे हैं यह साइलोटम जो आपको दिख रहा है, ठीक है, यह पूरा करेक्टर शो करता है इसमें। तो चलिए अब हम बात करते हैं दूसरा जो हमारा जेनेरा है लाइकोपोडियम। लाइकोपोडियम हम आपको पहले थोड़ा सा एक इसकी तुलना करा दें। Lycopodium, Selaginella, Equisetum, Marsilea. Lycopodium की पूरे वर्ल्ड में जो स्पीसीज पाई जाती हैं 400 हैं, 400 हैं। सिलेजिनेला की 600 हैं, इक्विसीटम की 25, 25 हैं, मार्सिलिया की 65 अर्थात 65 हैं पूरे विश्व में, ठीक है। अब यहीं लाइकोपोडियम की जो इंडिया में स्पीसीज है वह 33 है, 33 है, सिलेजिनेला की 70 है, इक्विसीटम की 5 से 7 है इंडिया में और मार्सिलिया की 10, ठीक है। तो 400 वर्ल्ड में, 33 इंडिया में, 600 वर्ल्ड में, 70 इंडिया में, और इक्विसीटम की जो है 25 वर्ल्ड में, 5 से 7 इंडिया में, मार्सिलिया की 65 वर्ल्ड में और 10 जो है इंडिया में, ठीक है। लाइकोपोडियम के यहाँ कुछ कॉमन नेम्स भी बहुत पूछे जाते हैं दोस्त, तो जरा ध्यान से देखिएगा इसको, जो कॉमन नेम है, इसके जो कॉमन नेम है, जैसे लाइकोपोडियम के कितने नाम हैं, यहाँ चार नाम हैं। क्लब मास भी कहते हैं, ग्राउंड पाइन कहते हैं, ट्रेलिंग एवरग्रीन कहते हैं, क्रीपिंग सिडार कहते हैं, ठीक है। Club moss, ground pine, trailing evergreen और क्रीपिंग सिडार कहते हैं, ये चार नाम इसके हैं, ठीक है। आप कुछ भी इसका ट्रिक बना करके आप इसे याद कर सकते हैं, ठीक है। जैसे जी सी टी सी, तो जी सी टी सी अगर आ गया तो आप कुछ भी अपने तरीके से आप बना सकते हैं इसको, ठीक है। सिलेजिनेला के देखिए कितने नाम हैं, यहाँ पर पांच इसके उपनाम हैं। जैसे सिलेजिनेला, यहाँ ये लाइकोपोडियम तो क्लब मास है, लेकिन सिलेजिनेला को लिटिल क्लब मास कहते हैं। लिटिल क्लब, लिटिल मतलब छोटा, छोटा और किस मीन्स होता है स्मॉल, तो लिटिल क्लब मास कहिए या स्मॉल क्लब मास कहिए, ठीक है। यह कौन हुआ दोस्त, सिलेजिनेला। दूसरा स्पाइक मास इसे कहते हैं, spike moss Selaginella. Resurrection plant, ये बहुत बार आया है रिजरेक्शन प्लांट, ठीक है, क्योंकि अब हम आपको बता दें क्यों कहते हैं रिजरेक्शन प्लांट, क्योंकि सूखा सूखा सा रहता है, थोड़ा सा अगर इसमें पानी में डाल दीजिए फिर लहराने लगेगा, फिर बढ़िया दिखाने लगेगा। सजीवनी बूटी सिलेजिनेला ब्रायोप्टेरिस सजीवनी बूटी कहलाता है, ठीक है। तो सिलेजिनेला है, सूख जाएगा, लेकिन जैसे ही पानी आप डालेंगे फिर से यह हरा भरा हो जाएगा, इस कारण से यह रिजरेक्शन प्लांट कहते हैं। और इसका दूसरा नाम है bird nest moss, bird nest moss, ठीक है। जो इक्विसिटम है, इक्विसिटम का केवल एक ही नाम है, हॉर्स टेल, हॉर्स टेल, ठीक है। अभी मैं सभी का फिगर दिखा रहा हूँ, आप देख पा, देख भी पा रहे हैं कि इनके फिगर, अ, सिलेजिनेला के, इक्विसिटम के, मार्सिलिया के, सभी के फिगर्स बारी बारी से आप देख पा रहे हैं। तो मार्सिलिया है, मार्सिलिया को वाटर फर्न अथवा पेपर वार्ड कहते हैं। वाटर फर्न, देखिए ये इसको कैसे याद करेंगे भाई, यम ऐसे बना है भाई, यम ऐसे है और इसी को उलट दीजिए तो ऐसे नहीं हो जाएगा। तो मार्सिलिया को हम क्या कहेंगे, वाटर फर्न कहते हैं अथवा पेपर वार्ड कहते हैं, ठीक है, वाटर फर्न अथवा पेपर। तो दोस्तों अब देखें आप जरा, इसमें से कुछ इसके अलावा जो पांचों स्पीसीज हैं इनके अलावा कुछ अगर पूछ लिए जाते हैं, इसका दू-, दूसरा अदर नेम पूछ लिया जाता है, तब आप कैसे करेंगे। तो देखिए जैसे पूछ लिया जाएगा मॉस्किटो फर्न किसे कहते हैं दोस्त, मॉस्किटो फर्न, तो मॉस्किटो फर्न है एजोला, ठीक है। एजोला को अभी ये देखिए, azolla used as bio fertilizers, fertilizer, ठीक है, जैव उर्वरक के रूप में इसे यू, आ, प्रयोग किया जाता है एजोला को, क्योंकि यह पैडी फील्ड में होता है, पैडी फील्ड में, और नाइट्रोजन फिक्सेशन का भी क्या कार्य करता है एजोला, ठीक है। सबसे छोटा टेरिडोफाइट्स है एजोला। एजोला को आप भूलिएगा नहीं दोस्त, है बहुत छोटा लेकिन बड़े लंबे लंबे कार्य करता है परीक्षाओं में, ठीक है। एजोला, इसे मॉस्किटो फर्न कहते हैं। वॉकिंग फर्न कौन है, एडिएंटम, एडिएंटम को वॉकिंग फर्न कहते हैं। सिल्वर फर्न चिलेंथस है, सिल्वर फर्न कहलाता है, चिलेंथस को सिल्वर सिल्वर फर्न कहते हैं। एड्रिस टंग वर्म, एड्रिस टंग फर्न किसे कहते हैं, ऑफियोग्लासम को कहते हैं, ठीक है। वहीं रिबन फर्न कौन है, टेरिस, और सन फर्न है टेरिस। रिबन फर्न और सन फर्न दोनों यह किसके नाम है, टेरिस के, ठीक है। वहीं वाटर फर्न के रूप में देखिए जरा, मास, यम ए एस, ध्यान रखिएगा यम ए एस, ठीक है। M for Marsilea, A for Azolla, S for Salvinia, ठीक है। वाटर फर्न किसे कहते हैं, मार्सिलिया, एजोला और साल्विनिया, ये तीनों वाटर फर्न कहलाते हैं, ठीक है। अब यहीं पर कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं दोस्त, जैसे हम आपको बता दें, देखिए जरा, जो जाइलम में इसके, अ, pteridophyta के जाइलम में वेसल प्रायः एब्सेंट होती है, वेसल प्रायः एब्सेंट होती है, लेकिन यहाँ एक्सेप्शन है कि प्रेजेंट किस में होती है। प्रेजेंट ये है मार्सिलिया है, आइसोइड्स है, सिलेजिनेला है, इक्विसीटम है और टेरिडियम है, ठीक है। तो देखिए जरा, माइस टेरिडियम, माइस टेरिडियम आप ध्यान रखिएगा, माइस Pteridium, M for Marsilea, I for, uh, Isoetes, S for Selaginella, E for Equisetum और टेरिडियम, ठीक है। तो इसमें जो है ये उन पांचों में हम आपको बता दें कि वेसल प्रेजेंट होती है, यानी कि जाइलम में वेसल प्रेजेंट होती है। और एक क्वेश्चन क्या पूछा जाता है दोस्त, जैसे सेकेंडरी ग्रोथ से संबंधित जो क्वेश्चन है, सेकेंडरी ग्रोथ से, तो जो सेकेंडरी ग्रोथ है ये प्रायः जो है pteridophyta में एब्सेंट होती है, लेकिन दो ऐसे जीनस हैं जहाँ दो ऐसे स्पीसीज हैं जहाँ पर सेकेंडरी ग्रोथ उत्पन्न होती है, यानी सेकेंडरी ग्रोथ पाई जाती है, जैसे बॉट्रिकम है, आइसोइड्स है। इसे आप कैसे याद रख करेंगे? सेकेंडरी ग्रोथ को हिंदी में कहते हैं द्वितीयक वृद्धि, द्वितीयक वृद्धि, ठीक है। ये द्वि लिखा, द्वि में पहले ही हम देखिए छोटी ई आई ई की मात्रा है तो इसके लिए हम आई लिखते हैं, क्या लिखते हैं? आई, ठीक है। और द्वितीयक अब वृद्धि जब लिखते हैं तो हम ब्री, दूसरा शब्द ब्री लिखते हैं, बी किससे शुरू होता है? बी से, तो यहाँ द्वितीयक में आई, आई से आइसोइड्स, वृद्धि बी से शुरू होता है, बॉट्रिकम, ठीक है, बॉट्रिकम। और एक बात और कि ऑर्गन सुइजिनेसिस का संबंध जो है किससे है? राइजोफोर। ऑर्गन सुइजिनेसिस का जो कनेक्शन है वह किससे है दोस्त? वह है राइजोफोर से। तो इसी क्रम में दोस्त हम आगे अब बात करते हैं। आगे देखिए जरा, यहाँ तीन शब्द हैं जो बहुत आपको कंफ्यूजन में डालते हैं, राइजोम, राइजोमार्फ, राइजोफोर। राइजोम, राइजोमॉर्फ और राइजोफोर, ठीक है, राइजोम, राइजोमार्फ और राइजोफोर। तो राइजोम क्या है? अंडरग्राउंड स्टेम है ड्रायोप्टेरिस का। ड्रायोप्टेरिस के अंडरग्राउंड स्टेम को हम क्या कहते हैं? राइजोम कहते हैं, जो, जो ऐसा तना जो कहाँ मृदा के नीचे होता है, ठीक है। राइजोमार्फ, राइजोमार्फ क्या है? कॉर्न लाइक स्टेम है, आइसोइड्स का कॉर्न लाइक स्टेम है, जो किसको धारण करता है? रूट और लीफ को, रूट और लीफ को धारण करता है, इसे हम राइजोमार्फ कहते हैं। राइजोफोर क्या है? स्पेशल स्ट्रक्चर है किसका? सिलेजिनेला का, जो किसको धारण करता है? रूट को, ठीक है। या सिलेजिनेला के रूट को धारण करने वाली स्पेशल स्ट्रक्चर है राइजोफोर, ठीक है। अब अगर इसमें हम रिप्रोडक्शन की बात करें दोस्त, तो रिप्रोडक्शन इसमें दो प्रकार का होता है, एक वेजिटेटिवली, एक एक्सेसुअली। वेजिटेटिवली में वही बाई फ्रेगमेंटेशन, बाई जो भी विखंडन विधि द्वारा, बल्बिल्स द्वारा, ठीक है, बर्ड्स द्वारा, ये सभी। लेकिन एसेक्सुअली में यहाँ आपको ध्यान देना पड़ेगा। BRYOPHYTA तो होमोस्पोरस था, लेकिन ये pteridophyta जो है यह हेटेरोस्पोरस है। कैसा है? हेटेरोस्पोरस। हेटेरोस्पोरस का मतलब है इसमें दो प्रकार के बीजाणु पाए जाते हैं। कुछ इसकी प्रजातियां हैं जिसमें सम बीजाणु होते हैं, होमोस्पोरस होते हैं, कुछ प्रजातियां हेटेरोस्पोरस, अर्थात एक से अधिक प्रकार, दो प्रकार के स्पोर पाए जाते हैं, ठीक है। यह प्रश्न बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। तो देखिए जरा इसको कैसे याद करेंगे आप कि होमोस्पोरस जो पौधे हैं टेरिडोफाइट के कौन कौन से? लाइकोपोडियम है, इक्विसीटम है, ड्रायोप्टेरिस है, टेरिस है और टेरिडियम। तो <clears throat> इन्हें कैसे आप याद करेंगे? बहुत कंफ्यूजन होता है दोस्त। देखिए जरा इधर भी पांच हैं, इधर भी पांच हैं, तो आप कैसे इनको याद करेंगे, ठीक है, कि कौन होमोस्पोरस होता है, कौन हेटेरोस्पोरस होता है। इसके लिए एक फार्मूला क्या हमने बनाया, एलईडी पटपट। मान लीजिए कि आपने एलईडी बल्ब लगाया, एलईडी क्या लगाया, बल्ब लगाया और तुरंत लाइट तेज होगी, पटपट करके एलईडी आपका फूट गया। तो एलईडी पटपट, पटपट का मतलब देखिए पीटी, पी साइलेंट है, टेरिस और टे, टेरिडियम, टेरिस और टेरिडियम ये दोनों लास्ट में है, पटपट, ठीक है। P T E R E S Pteris और P T E R D I U M Pteridium, ठीक है। L for Lycopodium, E for Equisetum और डी फॉर ड्रायोप्टेरिस। तो होमोस्पोरस जब भी नाम आएगा एलईडी पटपट याद रखिए, ठीक है। होमोस्पोरस एल ई डी पटपट, और जब एल ई डी फूट गया तो शाम नहीं हो जाएगा, शाम हो जाएगा। तो आप हेटेरोस्पोरस में देखिए, शाम सी लहर दौड़ेगी, फिर शाम सी लहर दौड़ेगी। शाम सी का मतलब क्या है, S A M S I, S for क्या सिलेजिनेला, और ए फॉर एजोला, और एम फॉर मार्सिलिया, और एस फॉर साल्विनिया, और आई फॉर आइसोइड्स। तो यह जो स्पीसीज हैं यह इसकी स्पीसीज हेटेरोस्पोरस है, ठीक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह लेक्चर समझ में आया होगा। अगर कोई कहीं पर अगर समझ में नहीं आया तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो आज की क्लास में बस यहीं तक। Okay, thank you.